हेलो गाइस, हम हमारी इशू का इशू की बुक का लास्ट चैप्टर CRIDIT RATING कर रहे हैं। इस चैप्टर के ऊपर ऑलरेडी मेरी तीन वीडियोस हैं, तो मैं सोच रही हूँ अब यहाँ से आगे हम इसकी सीरीज़ स्टार्ट करेंगे ताकि आपको कोई प्रॉब्लम ना आए। वीडियो को सीरीज़ वाइज देखना आपके लिए इजी रहेगा। सो, अब इस इस वीडियो को मैं सीरियल नंबर फोर दे के डाल रही हूँ। जो इसको पहले वाली हैं वो उसके उसमें से एक के ऊपर वन है और दूसरे पे टू है, जो तीसरी है उस वो थर्ड होएगी। ठीक है, तो आप लाइन वाइज ही चलना, आपको समझ आता रहेगा। आज का हमारा टॉपिक जो कर रहे हैं उसी चैप्टर में से है CRIDIT RATING। हमारा टॉपिक है CRISIL। CRISIL होता क्या है? CRISIL का फॉर्म है एक CRIDIT RATING एजेंसी है, ये भी credit rating information service of India limited, credit rated information service of India limited. ठीक है, CRISIL का मीनिंग, CRISIL होता क्या है, CRISIL करती क्या है, मेन CRISIL क्या करती है, रेटिंग्स प्रोवाइड करती है लोगों की कंपनीज को। ठीक है, हम इसको जस्ट फॉर मैंने एग्ज़ाम डीपीटी चेक की है, ये सिर्फ और सिर्फ दो तीन बार आया हुआ है और वो भी फाइव मार्क्स के लिए। सो उसी अकॉर्डिंग मैं आपको करवाऊंगी। सो ज़्यादा कोशिश मत करना क्योंकि हमारा छोटा सा दिमाग है, हम ज़्यादा मटेरियल याद नहीं रख सकते। सो इसको समझना और इतना ही करना है कि जितना हमें ज़रूरत है फॉर फाइव मार्क्स। ठीक है, तो हम ज़्यादा बड़ा नहीं करेंगे इस टॉपिक को। ठीक है, चलो पढ़ते हैं। CRISIL is an India's analytical company. CRISIL is an India की एनालिटिकल एक कंपनी है जो कि रेटिंग प्रोवाइड करती है, रिसर्च रेटिंग भी प्रोवाइड करती है, risk and policy advisory service, और ये एक हमारी पॉलिसी एडवाइजरी है। ठीक है, CRISIL was the first credit rating agency in India. CRISIL जो है वो फर्स्ट CRIDIT RATING एजेंसी थी इंडिया में। It is the largest credit rating in agency in India. ये लार्जेस्ट CRIDIT RATING एजेंसी है। It was established in twenty ninth January nineteen eighty seven. ये इस्टेब्लिश कब हुई थी? ट्वेंटी नाइन्थ जनवरी को नाइनटीन एटी सेवन को। और इसको किसने इस्टेब्लिश किया था? आईसीआईसीआई लिमिटेड ने। ठीक है, इसको किसने इस्टेब्लिश किया था? आईसीआईसीआई लिमिटेड ने। Its headquarters are at Mumbai, और इसका जो मेन हेडक्वार्टर है वो कहाँ पे है? मुंबई में। ठीक है, then CRISIL publish the rating in its publication name. जब भी CRISIL किसी कंपनी को कोई रेटिंग देती है ना, तो वो उस रेटिंग के ऊपर जैसे अपना एक लोगो सा लगा देती है, CRIDIT RATING स्कैन। हर रेटिंग के ऊपर ना वो अपना एक स्केल लगा देते हैं, मतलब एक लोगो लगा देते हैं, CRIDIT RATING स्कैन की है कि उन्होंने की है, ये उनका ये लोगो है। ठीक है, CRISIL uses some symbols in its rating report. वो कुछ सिंबल्स का यूज़ करते हैं जब वो एक रिपोर्ट प्रिपेयर करते हैं। The investor should examine the symbol. जो इन्वेस्टर है वो इन सिंबल्स को एग्जामिन करता है with regard to their implication.
ठीक है, अगर किसी भी बंदे को, इन्वेस्टर को किसी कंपनी में इन्वेस्ट करना है तो वो CRISIL के उन सिंबल्स को पहले इन्वेस्टिगेट या एग्जामिन करता है, देन उस कंपनी में इन्वेस्ट करता है। ठीक है, rating given by CRISIL help the lenders. जो रेटिंग ये देते हैं ये किन की हेल्प करती है? लैंडर्स की, बोरोवर्स की, इशूअर्स की, इन्वेस्टर्स की, in their investment and business decisions, और उनको बिजनेस डिसीजन लेने में हेल्प करती है। In 1996 CRISIL entered into a strategic business alliance. जो 1996 में CRISIL ने एंटर किया था एक बिजनेस अलायंस में with Standard and Poor which is an international credit rating agency, जो एक credit international credit rating agency है। ठीक है, और जो CRISIL है ये ऑफर भी करते हैं। देखो ये CRISIL also offers affordable rating services for small and medium enterprise. ये नहीं है कि इनकी रेटिंग इतनी ज़्यादा है कि स्मॉल और मीडियम एंटरप्राइज इसको अफोर्ड ना कर सके, ये उन्हें अफोर्डेबल रेटिंग भी प्रोवाइड करते हैं। ठीक है, it will not be wrong to say that CRISIL rate most of India's largest company. ये कोई गलत बात नहीं है कि वो एक लार्जेस्ट कंपनी है। ठीक है, and several of the smallest, और स्मॉलेस्ट भी काफ़ी, इससे नीचे भी काफ़ी कंपनीज हैं, बट ये इनको स्मॉल कंपनीज को एक अफोर्डेबल प्राइस प्रोवाइड करती हैं जिससे कि वो भी इसको अफोर्ड कर सकें अगर इससे कोई रेटिंग करवाना चाहते हैं तो। ठीक है, then rating process of CRISIL normally take three to four weeks. जो नॉर्मल प्रोसेस है CRISIL का रेटिंग देने के लिए वो थ्री टू फोर वीक्स का होता है। However CRISIL may sometimes rate decision in shorter time frames. कई बार क्या होता है, हाउएवर CRISIL में समटाइम्स, समटाइम्स वो क्या करता है, rate decision in shorter time frames. कई बार वो शॉर्टर मतलब थ्री टू फोर मंथ का वीक्स का उनका प्रोसीजर तो होता ही होता है। कई बार होता है कि वो जल्दी कर देते हैं, कोई अगर स्पेशल रिक्वेस्ट आ जाती है। ठीक है, so in order to meet urgent requirement, और अर्जेंट जो रिक्वायरमेंट होती है उसको मीट करने के लिए, मतलब पूरा करने के लिए वो कई बार जल्दी भी कर देते हैं। ठीक है, देखो मैंने अपने तरफ से आपको पूरे एक पेज का फुल फ्लेज CRISIL का मीनिंग करवा दिया है। फाइव मार्क्स के लिए वैसे तो आपके लिए यही काफ़ी है। तो मैं आपको एक बस छोटा सा जस्ट फॉर, ठीक है, अगर कोई प्रॉब्लम आ जाए, इसमें से कोई लाइन भूल जाए तो आपको जस्ट इसका प्रोसेस समझा रही हूँ होता क्या है CRISIL का। इसके अलावा हमने CRISIL का कोई टॉपिक नहीं करना, हमने इसका मीनिंग कर लिया और इसका प्रोसेस कर रहे हैं। ठीक है, इसके अलावा इसके टॉपिक को मत छेड़ना, किसी भी उलझ जाओगे, गुम जाओगे, बीच में घुस जाओगे। तो मैं आपको प्रोसेस भी ऐसे ही समझा रही हूँ, मैंने डिप्थ में नहीं लिखा हुआ, हम इतने बड़े हैं कि हम उसको एक्सप्लेन कर देंगे आगे गप्पे मार के। ठीक है, मेरे हिसाब से तो मीनिंग ही काफ़ी था, फिर भी मैंने प्रोसेस किया है। देखो अब प्रोसेस है क्या।
CRISIL का प्रोसेस क्या है। रिक्वेस्ट एक इशूअर है और ये CRISIL COMPANY है, ठीक है। इशूअर ने एक रिक्वेस्ट डाली रेटिंग के लिए, रिक्वेस्ट फॉर रेटिंग। फर्स्ट उसने रिक्वेस्ट की रेटिंग के लिए, ठीक है। देन उसकी रेटिंग जो है, पहले ना वो एक मीटिंग होती है तो उसने रेटिंग साइन होगी, ठीक है। Agreement provide information and rating fees, agreement उन्होंने उसने प्रोवाइड किया और उसमें एक इंफॉर्मेशन अपनी सारी और उस, उस रेटिंग के लिए फ़ीस दे दी, ठीक है। उसने रेटिंग के लिए फ़ीस दे दी, एग्रीमेंट किया, मैनेजमेंट उसने फ़ीस दे दी। देन, देन उसने जो ये इंफॉर्मेशन और एग्रीमेंट सबमिट करवाया उसने वो मैनेजमेंट को सबमिट करवाया। Then management interaction with the rating team, management ने इंटरेक्ट किया रेटिंग टीम के साथ, मैनेजमेंट ने इंटरेक्ट किया रेटिंग टीम के साथ। Rating team assign team rating, then rating team ने एक टीम असाइन की, rating team assign team collate information, ताकि वो कलेक्ट इंफॉर्मेशन कलेक्ट कर सके, कंडक्ट प्रीलिमिनरी एनालिसिस और उसको एनालिस कर सके, पूरी इंफॉर्मेशन को चेक कर सके। टीम कंडक्ट की, team conduct site visit and perform analysis, और उसने उसको एनालिस किया सारी इंफॉर्मेशन को। देन जो उसने एनालिस की थी information, analysis presented to the rating committee, जो भी इंफॉर्मेशन उसने उसके बारे में निकाली वो उसको पहले प्रेजेंट करेगी कमेटी के सामने, जिस कमेटी ने उसको हायर किया था, ठीक है। पहले उसके सामने उसको शो करेगी कि भी इस कंपनी के बारे में ये इंफो निकल के आ रही है। Rating assigned and communicated to the issuer, जब उसने ये कमेटी को दिखाया देन उसके नेक्स्ट स्टेप में क्या करेगी, कमेटी बात करेगी इशूअर को, वो रेटिंग जो उसने, अ, रेटिंग टीम ने दी है वो रेटिंग इशूअर को दिखाएगी कि भाई ये देखो आपकी ये रेटिंग निकल के आ रही है। अगर तो वो उसके अगेंस्ट होएगी तो वो रिजेक्ट कर सकता है, अगर, अ, सही होएगी तो वो एक्सेप्ट कर सकता है। आप देखो यहाँ पे एक्सेप्ट दी रेटिंग और अपील, उसको जो इशूअर को दिखाई तो उसको उसने लगा सही है तो उसने एक्सेप्ट बोल दिया, ठीक है। देन एक्सेप्ट बोल दिया, उसको रेटिंग सही लगी, देन वो ऑब्वियस है रेटिंग का प्रोसेस इतना ही होता है। देखो rating disseminated and carry in W W dot, तो उसने एक्सेप्ट बोल दिया, देन उस रेटिंग को उन्होंने अपनी साइट पे डाल दिया W W dot CRISIL dot com, ठीक है। All rating kept under continuous surveillance throughout validity, तो उसके बाद उन्होंने रेटिंग जैसे जैसे उन्होंने देखी, बट ये नहीं है कि एक बार उन्होंने ये प्रोसेस ख़त्म कर दिया तो ख़त्म। अब एक बार इन्होंने इसकी रेटिंग की है तो इनकी ये ड्यूटी है कि वो ध्यान रखें थ्रू आउट वैलिडिटी, मतलब उसको वैलिड, वैलिडिटी भी ये ध्यान रखें कि जब उसके बाद उनकी वैल-, हो भी गया है, प्रोसेस ख़त्म भी हो गया है, उसके बाद भी ध्यान रखें अगर कंपनी में कोई भी फ्रॉड केस आता है तो वो उसकी रेटिंग को चेंज कर सकते हैं, उनको ध्यान रखना है, वो रेटिंग के अकॉर्डिंग ही काम करें, ठीक है। ये हमारा छोटा सा प्रोसेस था। अगर आपको छोटा लॉन्ग में पेपर में क्वेश्चन आ भी जाता है, वैसे बहुत रेयर चांस है, है ही नहीं चांस, जो कहते हैं फाइव परसेंट चांस है, नाइन्टी फाइव परसेंट चांस है फाइव मार्क्स में आने के।
फिफ्टीन मार्क्स में बहुत कम चांस है, अगर आ जाए तो आप इसको एक्सपेंड कर सकते हो प्रोसेस को और आपको मीनिंग इसका पता है। अगर नहीं आता तो फाइव मार्क्स के लिए इतना सफिशिएंट है मटेरियल जितना मैंने दिया है, ठीक है। तो अब नेक्स्ट वीडियो देखते हैं कौन से टॉपिक पे बनती है। इसी चैप्टर के अभी टॉपिक्स एक दो रहते हैं तो उसी को कवर अप करेंगे, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।